जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ दोस्तों। तीन बज के सैंतीस मिनट हुई है, थ्री थर्टी, रुको कितना बज गया, three thirty seven P M, सात मिनट हुए मार्केट को बंद हुए, ओनली सेवन मिनट्स। और मैं कल के लिए भी वीडियो बना रहा हूँ। सबसे पहली बात तो मैं उन लोगों को ढूंढना चाहता हूँ, उन एस्ट्रोलॉजर को, कि अगले दो दिन इस मंडे ट्यूसडे को ऐसी मंदी आएगी, ऐसी मंदी आएगी। भैया खाया पिया कुछ नहीं, ग्लास तोड़ा बारह ना, ठीक है। कल थोड़ी सी निगेटिव क्लोजिंग हुई अस्सी नब्बे पॉइंट की निफ्टी में, आज पचास पॉइंट प्लस हो गया। तो जहाँ शुक्रवार को खड़े थे वहीं खड़े हैं, ठीक है। अब आप लोग को समझ में आया कि ये लोग कैसे आपको you for उल्लू बनाते हैं और सी फॉर क्या बनाते हैं, तो आपको पता ही है, ठीक है। ऐसी वैसी ऐसी। और एक ठो डॉक्टर रेड्डी यहाँ से सेल, अरे भैया चार्ट देखते ही नहीं हो। आज के बाकी के कॉल्स और दिखा देता हूँ आपको। एक श्रीराम फाइनेंस में मेरा कल कॉल दिया था, कॉल ऑप्शन, वो स्टॉप लॉस हिट हुआ है। L I C housing finance अच्छा चला, इक्यावन रुपये आ गया। टाटा इसका कॉल दिया पचास रुपये, ये पचपन छप्पन चला गया, चलो अच्छी बात है। तो बाकी सब आपको दिखाई दिया था, और ये भी पहले ही लिख दिया था तीन सौ पचास आएगा आज, है ना, फ्यूचर में। चलिए अब हम सीधा स्क्रीन पे जाते हैं। अच्छा, सिक्स थाउजेंड वाला जो ऑफर था वो कल सुबह नौ बजे तक अलाउड किया जाएगा, सुबह नौ बजे तक, कल सुबह नौ बजे तक जिसका भी पेमेंट आ जाएगा, नौ बजे के बाद उसको भी अलाउ नहीं किया जाएगा। फिर आपको बारह हज़ार दे के ही वेबिनार ज्वाइन करना है। बारह हज़ार आप कभी भी दे सकते हो, चौदह मार्च तक भी दिए तो चलेगा, ठीक है। लेकिन छः हज़ार में आपको अगर ज्वाइन करना रहे और आप रियल में कोई स्टूडेंट हो या तकलीफ वाले हो, तो कल सुबह नौ बजे के पहले पेमेंट आपका आ जाएगा, तभी अलाउ किया जाएगा, पहली बात। दूसरी बात, और कोई ग्रुप अब आपको अलाउड नहीं है। प-, पंद्रह हज़ार वाला जो बोल रहा था मैं, जो फाइव इयर्स का, वो कल तक अलाउड कर दूंगा मैं। फाइव इयर्स का पोजिशनल, उसमें आज एक कॉल दे दिया है, पहला कॉल, क्योंकि उसमें मैंने बोला था महीने में दो या तीन कॉल दूंगा, उसका एक कॉल आज दे दिया गया, ठीक है। तो एक महीने के अंदर दो तीन, दो या तीन या कभी चार भी आ सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं। तो वो पाँच साल के लिए सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये, आप चाहो तो वो कभी भी ज्वाइन करो, जितना जल्दी करो उतना, क्योंकि उसमें एक कॉल आज दे दिया, लेकिन पाँच साल का है वो। और ये जो बताया था मैंने एक मार्च से स्टार्ट होने वाली है, उसमें सिर्फ आज आज तेरह हज़ार रहेगा, कल से उसकी फीस चालीस हज़ार रुपये, सिर्फ आज आज तेरह हज़ार, बारह तो हो ही गया तीन दिन, उसके बाद तेरह हो गया, आज आज तेरह हज़ार। आज रात को आप एक बजे तक भी ज्वाइन करोगे चलेगा।
एक साल वाला, जिसमें ये सारे कॉल्स अभी आपको दिखाए, वैसे पूरे के पूरे वही कॉल्स, और उनको तो अभी मिलने लग गए। ग्रुप एक तारीख से काउंटिंग होगी, लेकिन उनको आज ही मिल गए सारे कॉल जो ऐड हो गए। आपकी काउंटिंग एक मार्च से लेके 28 फरवरी 2025 तक होगी। Nine six three five four seven six seven double eight पे व्हाट्सअप करना है, अपना नाम, अपनी सिटी का नाम, अपनी एक सेल्फी फ़ोटो। आप भूल से भी आधार कार्ड, पैन कार्ड मत भेजिएगा, अपना नाम, अपनी सिटी का नाम, अपनी एक सेल्फी फ़ोटो जरूर डालिएगा, वरना अलाउड नहीं होगा। दूसरी बात, भूल से भी व्हाट्सअप कॉल या फ़ोन कॉल किए तो पहले से ही ब्लॉक हो जाओगे, फिर फिर तेल लगाते रहना, सर मुझे खोल दीजिए, मुझे ब्लॉक हुआ हुआ है, मैं मुझे ज्वाइन करना है, तो वो आपकी मर्जी है, ठीक है। और अब और कोई ऑफर अगले चार पाँच साल आपको नहीं मिलने वाले, जो नॉर्मल रेट से कल से सब अप्लाई हो जाएगी। बहुत लोगों को बहुत मौके दिए मैंने, तो कल से इसका चालीस हज़ार है, मैं बता रहा हूँ, जो वन ईयर का बोल रहा हूँ, वो वो आप फाइव ईयर्स वाला कभी भी करो पंद्रह हज़ार ही रहेगा, ठीक है। लेकिन उसमें आज एक कॉल दे दिया, बता दिया ईमानदारी से। हाँ भैया, सेवेंटी सिक्स पॉइंट्स आज प्लस हो गया। कल के हाई को आज तोड़ा है, ये भी बता देता हूँ आपको, कल का हाई को आज तोड़ा है, ठीक है। कल का हाई दो सौ दो था, आज का हाई दो सौ अट्ठारह है। तो भैया कहाँ मंदी भैया, कहाँ ढूंढो उनको, ऐसा वैसा इक्कीस नौ सौ, इक्कीस आठ सौ, इक्कीस हज़ार, ऐसा ऐसा कुछ बोल रहे थे कुछ। दो दिन हो गए भाई, सोमवार मंगल, तो हम तो कल के हाई को भी आज तोड़े हैं, है ना। और आज पॉजिटिव क्लोजिंग 76 पॉइंट की हो गई है। कल आपको 89 या 90 पॉइंट्स माइनस बंद हुआ था, तो क्या आपने 14 पॉइंट के लिए बड़ी मंदी बताई थी कि दो दिन, ठीक। और आज मैंने बोला था आज किसी भी हालत में दोनों प्लस में बंद हो गए, दोनों प्लस में बंद हुए। और BANKNIFTY गया भी था साढ़े तीन सौ के नीचे फ्यूचर में, कहाँ गया आज का लो बनाया था 310 कुछ, देखो आप वहाँ से खींच के यहाँ आया, ठीक है। तो ये भी बताया था मैंने, मौके भी आपको मिलेंगे। तो ये सब बाइंग के मौके थे। निफ्टी ने तो कल का लो भी नहीं तोड़ा, कल का लो पिचहत्तर का था, आज पिचासी। तो निफ्टी तो दो दिन में मुझे लगता है चार सौ पचानवे का जो टारगेट है वो तो दो दिन में, इसी दो दिन में आ जाएगा, फ्राइडे का इंतजार ही नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। आज जो जो कॉल दिए ना सब एक से एक थे, एक से एक। लेकिन अब आपको मैं समझा नहीं सकता, यहाँ पे इतना डिटेल मुझे नहीं बताना है, और कल से ये सब डिटेल दिखाऊंगा भी नहीं, ठीक है। क्या दिया क्या नहीं, आप अपना सोचो।
बहुत प्यार किया सबको यार, कितना साला अपना खाना अभी खाता हूँ मैं, अभी ब्रश करूँगा, अब लंच करूँगा, पहले वीडियो बनाता हूँ आपका, है ना। क्या हुआ भाई, ये, ये फ्राइडे की क्लोज थी 212, आज की क्लोज है 198। कितना फ़र्क हुआ फ्राइडे और आज में? फ्राइडे की क्लोजिंग कितनी थी भाई साहब? 212, बाईस दो सौ बारह फ्राइडे की क्लोजिंग थी, और उस दिन ऑल टाइम हाई भी बना। ऑल टाइम हाई से आज आप, आज 198 की क्लोजिंग है, यानी कि आपने सिर्फ 14 पॉइंट के लिए पूरी जहां को हिला दिया था। तो सच्चा कौन है ये सामने दिख रहा है आपको। इसको मंदी बोलते हो, बाईस एक सौ अट्ठानवे पे आज क्लोज हुआ है, इसको मंदी बोलते हो। बाईस दो सौ सत्तानवे का तो ऑल टाइम हाई है, और उसको भी मत देखो, 212 की तो फ्राइडे को क्लोज थी, तुम लोग तो ऐसी घनघोर, कहाँ मंदी? चलो जानते तो हो नहीं कुछ, कुछ भी बोल डालते हो। राहु केतु शनि क्या कर्म करोगे तो ये सब कुछ नहीं अड़ेंगे, और कर्म नहीं करोगे तो ये सारे अड़ेंगे। और जब कुछ मांगना है तो उस भोलेनाथ भगवान से मांगो जिसको मानते हो। ऐसी वैसी क्या है साला, कहाँ है? और कल के हाई के ऊपर, कल का हाई कितना है? 202, लगभग कल के हाई के ऊपर आज क्लोज कर रहा है। 198 की क्लोजिंग आई है, कल का हाई था 202। कहाँ मंदी भाई? BANKNIFTY तो वीक ही था, फ्राइडे को बताया था, लेकिन तो भी उसकी ताकत नहीं हुई एक बार भी 500 के नीचे क्लोज करा दे। गुरु तो कम से कम ढंग का बनाओ लोगो। 324 स्पॉट में भी गया था, लेकिन 588 का क्लोज किया। तो ये देखिए, आप मुझे बताइए कहाँ सेटअप बिगड़ा, कहाँ बिगड़ा? आज भी टेन ई एम ए 527 है, 20। तो मैं इसीलिए आपको सिखाता हूँ ये सब चीज़ें, ये आप और मैं आपको दिखाऊंगा इस फ्राइडे तक आप कहाँ पहुँच जाओगे, आप पागल हो जाओगे। अभी इन, इन लोगों की मंदी तो आप लोगों ने देख ली, अब तेजी देखना मेरी वाली। इस फ्राइडे तक देखना कहाँ पहुँचते हैं हम। पिछले फ्राइडे कहाँ थे ये तो पता ही है आपको।
और अभी जो जो स्टॉक निकाल के दे रहा हूँ ना, इंट्रा डे में टारगेट हिट कर रहे हैं या फिर भाग रहे हैं, इतनी मेहनत करता हूँ अपने व्यूअर, अपने पर्सनल फॉलोअर्स के लिए। ये लोग का क्या ट्रेंड फिक्स है, पूर्णिमा आ जाती है ये लोग बस उसमें ट्रेंड चेंज होता है, ऐसा कई फॉर्मूले पे चलते हैं लोग। अमावस्या आती है तो अमावस्या वाले दिन जो होगा उसके अगले दो दिन अलग होगा। अरे यार ऐसा कुछ मार्केट को ऐसा मत सिखाओ। तुमसे कई गुना अच्छी एस्ट्रोलॉजी मुझे आती है तुम लोगों से, लेकिन मुझे पता है कि market can not be predicted. Market के टूल टेक्निकल्स है या फिर फंडामेंटल्स है। वो एक जना मुझे चैलेंज कर रहा था, मेरे एस्ट्रोलॉजर ने बोला डॉक्टर रेड्डी गिरेगा। चलो डॉक्टर रेड्डी भी फ्राइडे का और अभी का डिफरेंस दिखा देता हूँ। फ्राइडे को कहाँ पे क्लोज था? 6442। आज कहाँ पे है? 6449। फ्राइडे से ऊपर क्लोज किया आज। कहाँ गिरा भाई? टेन ई एम ए के नीचे तक नहीं गया। चलो अब कोई चीज़ इतना भागा है तो 30 40 50 पॉइंट अगर नीचे आता तो तुम लोग हिल जाते हो यार। कोई चीज़ यहाँ से यहाँ भागी है तो वो इंट्राडे में तो थोड़ा करेक्शन दिखाएगा, उसको तुम लोग मंदी बोल रहे हो। अरे टेन ई एम ए भी नहीं छू रहा है ये, सोचो मंदी का कोई साइन तो आने दो। देखो मंदी दो प्रकार से आती है, एक साइन दे के आती है, एक, एक आती है गैप डाउन, सीधा कोई बैड न्यूज़ रात को आ गई तो उसका कोई इलाज नहीं है। इसीलिए अगर आप फ्यूचर्स में कोई चीज़ बाई लेके जाते हो फ्यूचर्स में, तो साथ में जब कैरी करते हो फ्यूचर्स को बाई को, तो हमेशा साथ में एक दूर का पुट कैरी करना, ताकि कभी ओवरनाइट वर्ल्ड वार हो गया कुछ हो गया तो आपकी चड्डियाँ नहीं उतरेगी। ये चीज़ को आप नियम बना लो। सपोज आपने डॉक्टर रेड्डी का फ्यूचर कैरी किया, फ्यूचर कैरी किया, ऑप्शन में कोई बात नहीं, आपका उतना लगा हुआ मैक्सिमम उतना जाएगा। लेकिन अगर आपने फ्यूचर कैरी किया और कल वर्ल्ड वार हो गया कुछ भी, डॉक्टर रेड्डी नहीं, सपोज आपने रिलायंस एग्जाम्पल पे, अब वो साला सीधा खुला ही पाँच सौ रुपये नीचे, तो अगर आप सौ और डेढ़ सौ रुपये नीचे का एक पुट खाली ओवरनाइट के लिए लेके जाओ, सुबह उसको वापस भेज दो, खाली ब्रोकरेज ना लगी। और आजकल तो सात रुपया तीन रुपया फ्री ब्रोकरेज वाला भी, वो एम स्टॉक वाला तो फ्री रहता है। नौ सौ रुपये एक बार दिया, साल भर का पूरा फ्री है, लाइफ टाइम का शायद मेरे ख्याल में फ्री है। तो कहाँ आपको कुछ लग रहा है? ब्रेन तो यूज़ करो। हाँ, कोई भी फ्यूचर्स की पोजीशन ओवरनाइट कैरी करते हो तो हमेशा अपने आप को प्रोटेक्टेड करके जाओ। सपोज आपने निफ्टी फ्यूचर कैरी किया बाईस दो सौ पे एग्जाम्पल, तो आप इक्कीस नौ सौ का एक पुट हमेशा कैरी करके जाओ, सुबह उसको वापस बेच देना, पाँच रुपया दस रुपया लॉस होगा या प्रॉफिट होगा, ठीक है। मगर आप नेकेड फ्यूचर कभी भी कैरी नहीं करना चाहिए बाई की पोजीशन। नेकेड फ्यूचर अगर आप सेल की पोजीशन कैरी करते हो तो इतना कोई डर की बात नहीं है। ओवरनाइट ऐसी कोई गुड न्यूज़ नहीं आ जाती है जिससे वो हज़ार पॉइंट ऊपर खुल जाए, लेकिन ओवरनाइट ऐसी बैड न्यूज़ आ सकती है कभी भी जहाँ हज़ार पॉइंट गिर के खुल जाए, ठीक है। मतलब मैं क्यों लूँ सर, मैं तो बाइंग में हूँ। अरे तो बाइंग में इसलिए तो दिला रहा हूँ। क्या होगा, तूने आज सौ साठ रुपये में एक पुट लिया, कल वो चौंसठ खुलेगा या छप्पन खुलेगा, बेच देना सुबह सुबह कि वार वार तो कुछ हुआ नहीं, आज का दिन तो हो रहा है, चालू है, अब स्टॉप लॉस लगा लगा के खेलना उस समय फ्यूचर। पूरी तरह से स्ट्रांग है ये। चांस था यहाँ तक आने का, लेकिन यहाँ पे भी नहीं आया। आज बुलिश एंगल्फिंग आई है कैंडल, आज की कैंडल को बुलिश एंगल्फिंग बोलते हैं। कल देखिएगा बाईस तीन सौ पार हो जाएगा, मैं आपको अभी बोल रहा हूँ। अब BANKNIFTY देख लेते हैं। BANKNIFTY दोनों दिन नौटंकी वाला गेम किया, लेकिन कहीं भी अपने अहम लेवल को नहीं तोड़ा। अब आज बुलिश स्पिनिंग टॉप बना दिया। अब मैंने आपको क्या बोला था, ये देखिए, ये जो जोन मैंने कल भी बताया था, ये जोन पे आएगा लेकिन क्लोज नहीं करेगा एग्जैक्टली। यहाँ थोड़ा इसको एक काम करता हूँ, इन्वेस्टिंग का खोल के देखता हूँ, खुल गया है। आज खुल नहीं रहा था, पता नहीं क्यों खुल जा रहा है भाई, खुल गया। BANKNIFTY और जो लोग मेरी ऑलरेडी ग्रुप में आठ हज़ार में भी एक साल लिए ना, उनको भी बताता हूँ, आप जब अगले साल रिन्यू करने आओगे तो आपका चालीस हज़ार ही लगना है। तो जो ऑफर्स आपको दिए गए थे वो भी अब ख़त्म कर लिया आपने एक्सटेंशन के। ये देखिए, ये, ये पोर्शन पे मैं बोला था ज़रूर आना चाहिए, लेकिन सिर्फ लो बनाने के लिए। अब आप देखो ये क्या बना, आपको थोड़ी सी भी अकल होगी तो ये बना है। जब तक इस आज के लो के नीचे क्लोज नहीं आता तब तक कोई डरने की बात नहीं। आज का लो जो था वो 324 था, ठीक है। अब क्लोजिंग तो 588 हो गई, आज की क्लोजिंग ये है 588। इसके नीचे जब तक क्लोज नहीं करता तब तक ये सेफ है, क्योंकि ये एक सपोर्ट जोन है। यहाँ पे कई बार BANKNIFTY ने पहले लो बनाया, देखिए इस जगह, इस जगह और आज इस जगह, तो ये तीनों एक सपोर्ट बन गया। अब कल हो सकता है आज के हाई के ऊपर ही खुले सीधा और ऐसा जर्नी दिखा दे आपको, और ये टारगेट आपको दिखा दे, ठीक है। मुझे तो ऐसा लगता है 49,000 भी दिखा दे तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन थोड़ा टाइम लग सकता है। और अभी भी ये डब्लू पैटर्न जो बनने वाला था ना वो भी जिंदा है, मैं आपको ये भी बता देता हूँ फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन। ये जो साइडवेज मूवमेंट होती है ना, इसको बोलते हैं साइडवेज मूवमेंट, इसको गिरावट नहीं बोलते। जब साइडवेज मार्केट जाता है तो आपको लग रहा होता है कि गिर रहा है, लेकिन वो अपने सपोर्ट को सिर्फ रीटेस्ट करने के लिए यहाँ आता है, ठीक है। आपको पहले भी कुछ एग्जाम्पल दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ से ऊपर गया, ये साइडवेज हुआ तो इस सपोर्ट को रीटेस्ट किया, फिर भाग गया, ठीक है। जब तक कि जहाँ से रैली स्टार्ट हुई उस लो पॉइंट पर नहीं आता तब तक कोई मतलब नहीं है।
कल तैयार हो जाइए 300 के ऊपर जाने के लिए निफ्टी में, और मैं सरप्राइज नहीं होऊंगा अगर कल 350 भी दिखा दे। और 22 लिखना पड़ेगा, 20 का <laughs> सोचो 20 पे भी हम लोग को लगता था बहुत तेज है मार्केट, अब ये लोग बोलते हैं मंदी। अरे मंदी तो मैं भी बोल रहा हूँ, बहुत बड़ी मंदी आएगी ये भी बोल रहा हूँ मैं, ये भी मैं बोल रहा हूँ, छोटी मोटी नहीं आएगी, ये 700-500 पॉइंट वाली नहीं आएगी। अब जब आएगी आपको दो ढाई हज़ार वाली आएगी। बट मार्केट अभी ऐसा कोई साइन दिया नहीं, या तो कोई ओवरनाइट गेम खेल देगा तो मुझे नहीं मालूम है, ठीक है। तो क्लियर है एकदम। कल एक तेजी वाला दिन नोट डाउन कर लीजिए। रात को आज डाउ जोन्स कुछ चमत्कार दिखाएगा ऊपर की तरफ, ठीक है। वो दिखाए नहीं दिखाए कल हम लोग दिखाएंगे। फिर भी आपको डाउ फ्यूचर कितना चल रहा है एक बार देख के बता देता हूँ। फ्यूचर्स अभी कितना चल रहा है भाई, तो चार पॉइंट माइनस है, 112। अब देखो इसका ऑल टाइम हाई कितना है, आप खुद देखना अभी, है ना। डाउ जोन्स का चार्ट ही लगा के दिखा देता हूँ। ये तो फ्यूचर्स दिखाया मैंने आपको, ओरिजिनल डाउ जोन्स का जो जैसे ओरिजिनल निफ्टी का देखते हैं हम लोग। कल की क्लोज देखना 39,069 पे है, ठीक है। ऑल टाइम हाई कितना है, 281 का ऑल टाइम हाई है। डाउ जोन्स कैसा भागा आप देखो। तो मंदी इसमें भी आनी है, खाली हम नहीं आएंगे, वो भी गिरेगा। लेकिन अभी फिलहाल आप 2-4-5 दिन तो भूल जाओ। जब ऐसा कुछ दिखने होगा या कोई एक्सट्रीमली ओवरबॉट सिचुएशन दिखेगी मुझे तो मैं आपको हिंट जरूर दूंगा दोस्तों। ऐसा बेवफा आदमी नहीं हूं मैं, ठीक है। वो जरूर बताऊंगा, मुझे ऐसा लग रहा है, सच बोल रहा हूं, मुझे एक बड़ी मंदी भी दिख रही है, लेकिन एट प्रेजेंट मैं बाईस छः सौ तक आराम से जाने जाते हुए दिख रहा है मुझे। हालांकि 495 मेरा पहला टारगेट रहेगा इस वीक का, सेकंड टारगेट बाईस छः सौ बीस, थर्ड टारगेट तेईस हज़ार एक सौ। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद।